ओम शांति। सृष्टि में एक बार ही सतयुग आएगा, एक बार में ही कलयुग आएगा, एक बार में ही त्रेता युग आएगा, एक बार में ही द्वापर युग आएगा। तो चारों युग आएगा एक बार ही। पर ये अभी सतयुग जो आने आने वाला है, वो पहला सतयुग होगा। और इसके पहले भारत में कभी भी सतयुग नहीं था। जो 2036 में ये सतयुग शुरू होने वाला है और ये पाँच हज़ार वर्षों का जो चक्र है, वो शुरू में जो सिंधु घाटी सभ्यता के बाद भारत में त्रेता युग ही विकसित हुई। तो वो त्रेता युग भी सतयुग ही बराबर थी, जिसमें वो राम सीता का राज्य रहता है, उसमें रा, राम के सारे वंशज रहते हैं, वो राम के नाम से ही गद्दी पर बैठते हैं, सीता महारानी को सीता कहते हैं। तो वो सब सिंधु घाटी सभ्यता के बाद त्रेता युग का विकसित हुआ, जो भारत में स्वर्ग कहलाया। फिर त्रेता युग के अंत में भगवान बुद्ध का जन्म हुआ, जिसे गौतम बुद्ध कहते हैं, तो वो बौद्ध धर्म की स्थापना किए। फिर उसके बाद शंकराचार्य भी पैदा हुए, जो संन्यास धर्म की स्थापना किए, वो भी द्वापर युग में ही हुए। ईसा मसीह, इब्राहिम, ये सब भी द्वापर युग में ही पैदा हुए। तो ये सब धर्म स्थापक हुए, बहुत बहुत अच्छे थे, पर उस समय सृष्टि भी अच्छी थी, कोई इतनी कलयुग जितनी पापाचार नहीं था। त्रेता युग में तो वह खैर बहुत ही पवित्र दुनिया थी, पर ये द्वापर युग में भी इतनी दुख नहीं थी, प्रजा इतनी दुखी नहीं थी। पर द्वापर युग के बाद मीर कासिम के साथ ही मुस्लिम आक्रमणकारी था जो मीर कासिम, उसके साथ ही भारत में कलयुग की शुरुआत हो गई। उसमें भारतवासियों को बहुत काफ़ी दुख हुआ, इनके मंदिरें तोड़ दिए गए, बौद्ध स्तूप जला दिए गए, चाहे जो भी मठ पंथ है सबको बहुत नुकसान हुआ। तो इनका बहुत व्यापार में भी क्षति हुई। भारतीयों का व्यापार बहुत जगह सारे विश्व में फैला हुआ था। यह मुग़ल लोग तो सिर्फ बाद में सिर्फ उसको सीमित कर दिए, सिर्फ भारत तक ही सीमित कर दिए, नहीं तो भारत का व्यापार सारे विश्व में होता था। तो मुग़ल लोग तो भारतीयों को व्यापारों को चौपट कर दिए। इसीलिए मुग़ल काल में तो भारत का सबसे सबसे काला समय रह रहा है, सबसे बहुत भारत गरीब रहा। फिर अंग्रेज़ों का शासन आया, उसमें भी भारतीयों को काफ़ी निर्धनता हो गई। अंग्रेज़ों की भी पॉलिसी अब उतनी अच्छी नहीं रही कि यहाँ के लोगों को रोज़गार के लिए कुछ किया जाए। इस तरह से भारत को गरीब होता गया। फिर ये उनके जाने के साथ ही वो कलयुग खत्म हो गया। अंग्रेज़ों के जाने के साथ ही कलयुग ये ख़त्म हो गया। भारत में फिर ये जो सतयुग और ये कलयुग के समय का जो संधि काल है वो चल रहा है। ये दो हज़ार सैंतालीस से है तो सौ साल तक चलेगा इसे। सौ साल तक संधि काल था, पर ये दो हज़ार छत्तीस में भविष्यवाणी किया गया है कि ये सतयुग आएगा। ये सूरज भाई हैं, चाहे ये हैं, बहुत से कुमार भाई लोग हैं, ये ये लोग भविष्यवाणी किए हैं तो 2036 से सतयुग आने वाला है तो उस पर भरोसा किया जा सकता है। पर ये सैंतालीस तक का था ये संधिकाल पर 2036 से व्यापार माना जा सकता है कि सतयुग आने वाला है। पर उसके पहले ये बीच में जो ये बहुत भयंकर महाभारत लड़ाई भी होगी, जो सभी भारतीयों ने अपनी सेनाएँ बना ली हैं, कोई लोरिक सेना, कोई भीमा सेना, कोई शिव सेना, कोई रणवीर सेना, कोई लोरिक सेना, कई कई तरह की सेनाएँ बना करके आपस में लड़ाई करेंगे। तो इस तरह के बहुत से लड़ाई चालू होगी, भाषा के नाम पर, धर्म के नाम पर बहुत सारे लड़ाई होगी। तो उसको भारतीयों के लिए तैयार रहना पड़ेगा कि भाषा धर्म के नाम पर ये लड़ाई करेंगे। और यादव लोग हैं तो यादव लोग तो विदेशी को ऐसे यादव हम कहेंगे क्योंकि यहाँ यहाँ के यादव तो उतने क्रोधी नहीं है जितने विदेशी हैं, वो भी यादव कहलाते हैं। तो वो भी बड़े बड़े मिसाइल बना लिए हैं। बड़े बड़े मिसाइल बना करके सृष्टि का विनाश करेंगे। जो महाभारत में मुसल था वो वो यहाँ पर अब मिसाइल का रूप दे दिए ये लोग। मिसाइल का से अपने आप का विनाश करेंगे भारतीयों का। चाहे सारे विश्व का भी विनाश करेंगे, भारतीयों का क्या करेंगे? भारतीय तो अपने आपस में ही लड़ रहे हैं तो भारतीयों का तो विनाश करेंगे ही नहीं। वो अब सारे विश्व का अपने और भारत के बाहर है, वो आपस में लड़ेंगे, यूरोपीय और सबसे वो अब विदेश वाले लड़ेंगे। इस तरह से भारतीयों का बहुत कठिन समय है कि भारतीय के महाभारत लड़ाई अभी जो स्टार्ट होने वाली है, उसमें बहुत सी सेनाएँ लड़ेंगी तो पर उसके बाद 2036 से सतयुग आरंभ होगा। उसमें बहुत से जो हिंसक नहीं होंगे, जो पवित्र होंगे, वो बच जाएँगे। उसमें कारीगर भी होंगे, वैज्ञानिक भी होंगे, उसमें कई तरह के लोग होंगे जो बच जाएँगे, जो हिंसक नहीं कोई हिंसा नहीं करेंगे, जो पवित्र रहेंगे, हिंसा का सहारा नहीं लेंगे, वो बच जाएँगे। तो वो बाद में सतयुग में काम आएँगे।
शुरुआत में वो भी शुरुआत में पाठ बनाए बजाएँगे, उसके बाद तो बहुत सतयुग में बहुत ही पवित्र लोगों का आगमन होगा। तो वो उसमें श्री कृष्ण और लोग बोलते हैं श्री कृष्ण आएँगे तो ये इतना जल्दी श्री कृष्ण अभी आने वाले नहीं है, क्योंकि पतित दुनिया में श्री कृष्ण आते नहीं हैं। पवित्र दुनिया होगी, उसमें उसमें सतयुग में श्री कृष्ण आएँगे। तो इसमें इसमें कलयुगी दुनिया में अभी श्री कृष्ण नहीं आएँगे। अभी जब तक कलयुग है मतलब से अभी संधि काल है, जो कलयुग तो खत्म ही हो गया है तो संधि काल जो चल रहा है उसमें उसमें भी श्री कृष्ण नहीं आएँगे। श्री कृष्ण एकदम पूर्णतः स्थापित राज्य हो जाएगा, पवित्र राज्य स्थापित हो जाएगा, तब उसके बाद वो धरती पर कदम रखेंगे। तो इस तरह से अभी श्री कृष्ण अभी हाल फ़िलहाल जन्म नहीं लेंगे। इधर 2050 तक वो लगता है श्री कृष्ण जन्म नहीं लेंगे। इसके बाद ये अभी जो सज्जू के लिए जो निर्माण कार्य चल रहा है, उसमें अभी कई कई आत्माओं का पाठ होगा, कई कई नई नई आत्माएँ आएँगी तो अपना पाठ बजाएँगी सज्जू की सृष्टि के लिए, अवतरण अवतरण के लिए श्री सज्जू की। उसमें बड़े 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 वैज्ञानिक भी होंगे, बड़े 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 दार्शनिक भी होंगे जो सज्जू के स्थापन में भाग लेंगे। अच्छा, ओम शांति। आगे भी मैं वीडियो बनाऊंगा तो इसमें ओम शांति डिटेल से बात करूंगा।